जेहन वंदे मातरम दोस्तों इस समय लोगडाउन से जुड़ी एक बड़ी खबर निकल का आई डिया कि लोगडाउन 14 अप्रेल के बाद हटाया जाएगा या नहीं ट्रेने चिलेगी या नहीं दोस्तों बसे चिलेगी या नहीं अगर आप जो हैं कई फसे हुए हैं कई दूस तुमाम बड़ी खबरों की तरह रेलवे की तैयारिया तेज 15 अप्रेल से ट्रेने चलाने का से दूल रेलवे बोर्ड को बेजा जिया दोस्तों इस समय के सबसे बड़ी खबर आ रही है अगर 15 अप्रेल से ट्रेने चलती है तो गोरकपूर से पहले दिन गोरकदाम और LTT Express म चार ट्रेनेर रहाना होगी, दूसरे दिन 6 और तीसरे दिन 8 ट्रेने चलाए जाएगी, एक सपता है कि अंदर गोरकपुर से चलने वाली सभी ट्रेने पहले के तरह चलने लगेगी, पुर्वतर रेलवे के गोरकपुर परिचालेंज विबाग ने रेल्यों बोर्ड को अपने पर 17 को 8 ट्रेने चलाए जाएगी, एक सपता है के अंदर सभी ट्रेने शुरू कर दी जाएगी, लेकिन इंतजार अभी केंद सरकार की हरी जंडी का है, जैसे ही केंद सरकार हरी जंडी देगी रेल्वे का तो रेल्वे कुछ अपने विशे सर्तों के साथ और नियम के साथ जो है ट्रेने चलाने का काम सुरू कर देगा, चले दोस्तों चलते हैं अगली बड़ी कबर की तरह लोगडाइन चाहे खुले या नहीं 15 मही तक बंद रह सकती है, स्कूल कोलेज समेद यह जग्या जिया दोस्तों आइस समय की सबसे बड़ी कबर आ रही है, आपको बता दे कोईड उनिस पर मंत्रियों के समोने 15 मही तक सभी सेक्शनिक संस्ताओं को बंद करने की सिपारिस की है, अधिकारी सुत्रों दे बताया कि सरकार का सोचना है कि इससे स्कूलों और कोलेज एक तरह से गर्मियों की छुट्टियों को मिला कर जोन के अंते तक बंद रहें कि ग सेक्शनिक संस्तान वा धार्मिक गतिविदियों वाली जगह बंद रहेंगी, रक्षा मंत्री राजनासियां के अध्यक्स्ता वाली जीओ एम ने यह तई किया है कि दार्मिक केंदरू सोपिंग मॉल सेक्शनिक संस्तानों को 14 अपरेल के बाद कम से कम 4 सपता तक सामने गति मंत्री निर्मला सितारमन आदी सामिल हुए थे ले दोस्तों चलते हैं अगली बड़ी खबर की ओर किसानों के लिए खुसकबरी 15 अपरेल से गेहों की खरीद सुरू कर देगी राज्य सरकारे जिया दोस्तों आपको पता दे केंद सरकार ने राज्य सरकारों को आदेश दि और उनकी पसल की खरीद हो सकें इसके लिए राज्य सरकारे 15 अपरेल से गेहों की खरीद जो हैं सुरू कर देगी साधी केंद सरकार ने डाल ले हैं और ओ ladेश दिया हैं कि कल्शी मंतरी निरुडसी तोमर ने का आए कि सरकार पूरी कोशिश में है कि लोगड़ान की ओडिशाज के बाद अब पंजाब सरकार ने लोगडाउन की अवधी बढ़ाने का फेसला किया है। इस महामारी से 11 लोगों की मोद भी हो चुकी है। के लिए 15 अपरेल से उनको कर्से मंडी तक जाने के छूट भी परतान की है। परदेश के खिसानों के चेरों पर कुशी की जला किया लेकिन वाइरस के संकर्मन का खत्रा भी बरकरार है। परदान मंत्री पसल भी मा योजना में अगले एक महाय में 700 करोड रुपे के प्रीमम का बुक्तान करने का निनने लिया गया। चले दोस्तों चलते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। इतने खराब हो चुके हैं कि पिछले 24 गंटे के अंदर 1783 यानि 1783 लोगों की मोहत हो चुकी है। चले दोस्तों चलते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। कोरोना पोजिट्वे के मरीजों की गुसपेट कराने की फिराग में पाकिस्तान SSB के पत्र के बाद परसासन अलेट जियां दोस्तों इस समी के सबसे बड़ी कबर आ रही हैं आपको बताते हैं ससस्तर सीमा बल SSB ने पाकिस्तान के नापाक मनसुके की खिलाब बिहार परसा गुपतेस और पांडे ने इस संदर्व में SSB की तरब से लिके गए पत्र की पुष्टी किया SSB की इस आसंगा के बाद नेपाल से सटे सभी जिलों में परसासन स्तर्क हो गया है और गुसपेट रोकने के लिए सीमा पर निगरानी बड़ा दी गई है आपको बता दे SSB ने पस्यम चंपरन जिले के DM और SSB को पत्र लेकर सुचित किया है कि बारत में कोरुना वाइरस की महामारी फेलाने के लिए एक रेकेट चलाया जा रहा है पत्र में नेपाल की बोडर के जिरी कोरुना के मुस्लिम मर्युजों की गुसपेट बिहार में कराई जाने के आसंगा पत्र में कहा गया है कि नेपाल में मुझूद 40-50 भारते मुस्लिमों की रिपोर्ट कोरुना पॉजिटिव है इने बिहार के जरी बारत में बेज़े जाने की साजी से ये भी कहा गया है कि कोविर 19 से संकरवित करीब 10-15 पाकिस्तानी नागरिक नेपाल में मुझूद है और सोसल डिस्टेंशिंग को अपनाते हुए इस तरह से ट्रेल चलाने के विकल्पों को खंगाल रहा है रेलवेजियां दोस्तों आपको बता दे कि कोविर 19 के परकोव और लोकडाउन के चलते देज की सबी गतिविद्या ठफ हैं परीवन के सभी साधनों रेल बस और विवान सेवाओं को निलंबित किया गिया है लेकिन देर सबेर या सभी सुविदाए कुछ पर्तिबंदों के साथ सुरू होगी ऐसे में दुनिया का चोता सबसे बड़ा रेल नेटवर्क रखने वाले बारत में भी ये सेवा पटरी पर लोटनों सुरू होगी रेलवे अपनी सेव सुरू होने बताया कि रेल वोट के परमू वीके यादव ने रेलवे के सीर्स अधिकारियों के साथ हुई एक वीडियो मिटिंग में संकेत दिया कि सरकार की योजना देश को तीन जोन रेट जोन येलो जोन और ग्रीन जोन में बातने की हैं रेट जोन में कोई परिवान से बारे में चर्चा कर रहे हैं अधिकारी कुछ विकल को को पेले से तयार कर लेना चाहते है ताकि सरकार जब देश में रेल सवा सुरू करने का आदेश दो वह उसके समक्स अपने विकल पर पेस कर सके हैं रेल अधिकारी अपने विकल को तयार करते समय सोसल डिस्टेंसिंग आपी काफी ध्यान रख रहे हैं चले दोस्तों चलते हैं अगली बड़ी खबर की ओप करेंगे बताया जा रहा है कि कोरोना के बढ़ते हुए संक्रमन को देखते हुए देश बत 14 अपरेल को खत्म हो रहे लोगडाउन को बढ़ाया जा सकता है साथ या आपको ये भी बता दे कि अब तक कहीं राज्ये इसे बढ़ाने पर सहमती भी जता चुके हैं इस बीच ओडिसा के बाद लोगडाउन बढ़ाने वाला पंजाब देश का दूसरा राज्ये भी हो गया पंजाब ने एक मही तक जब की ओडिसा ने 30 अपरेल तक लोगडाउन बढ़ाया है इससे पहले पीएम सभी दिलों के नेताओं के साथ लोगडाउन पर बाचित करें उनकी राई जान चुके हैं ज्यादा तर दल भी लोगडाउन बढ़ाने के पक्ष में थे दूसरी और सनिवार को सभी राज्यों के मुख्यों मंत्रियों से इस महामारी से निपटने के लिए दूसरी बेटक के बाद परदान मंत्री मोडी कभी भी राष्ट के नाम समोधित कर सकते हैं माना जा रहा है कि राष्ट के नाम संबोधिन में PM मोधी लोगडाउन की अवधी बढ़ाने के साथ ही कहीं बड़े बदलवों की गोसना करेंगे दरहसल गुदवार को परदान मंत्री मोधी की ओर से वीडियो कॉन्फरेंस के जिरे संसद में वीवन दलों के साथ संचिय दल क नेताओं के साथ हुई बेटक में परदान मंत्री मोधी ने लोगडाउन बढ़ाने का संकेत दिया था पीम ने का था कि इस बारे में वह सनिवार को सभी मुक्यों मंत्रियों की राय लेंगे लगबग सभी दलों ने भी लोगडाउन बढ़ाने पर सहमत्य दी इससे पहले तो दोस्तों यह थी लोगडाउन और रेल्वे से जुड़ी कुछ तमाम बड़ी कबर आपको बताते दोस्तों रेल्वे ने ट्रेने चिलाने के लिए पूरी तैयार यह कर लिए लेकिन दोस्तों जो है केंद सरकार से जब हरी जंडी मिलेगी जब लोगडाउन हटा दिया जाएगा उसके बाद रेल्वे कुछ विशेश सर्तों के साथ चलाएगा आपको बताते दोस्तों रेल्वे अभी सभी ट्रेनों को सेनेटाइज कर रहा है और स्टेशन को सेनेटाइज कर रहा है क्योंकि जैसे केंद सरकार हरी जंडी दे तो ट्रेने जो है तुरन्त की जा सके साथ ही आपको ये भी बता दे कि लोकडाउन के चलते आज प्रतान